देखिए आज जो हम बात करेंगे Taylor's Theorem का, जिसका यह फॉर्मूला है function x plus h, function of x plus h differentiate x plus h square by two का factorial double differentiate x plus three तक, ठीक है। तो हमारा जो प्रॉब्लम होगा हम थ्री तक ही करेंगे। ये उस, ये पूरा फॉर्मूला है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि Taylor's Theorem का पूरा फॉर्मूला लिख के दिखाइए तो ये लिखेंगे, बाकी यहीं तक आप लिख के छोड़ देंगे यहाँ तक, ठीक। उसके बाद देखिए ये प्रॉब्लम जैसे मैंने लिखा हुआ है, apply Taylor's Theorem to find the expression of log sine x plus h, ठीक। तो जैसे मैंने इसको लिख लिया है फंक्शन x में log sine x plus h, ठीक, ये है क्या। तो अब, अब हम लिखेंगे यहाँ पर h, क्योंकि देखिए हमारा पहला फंक्शन क्या है, x, x plus h है, ठीक है। तो हम यहाँ लिख देंगे फंक्शन ऑफ x h, ठीक। तो वो क्या है, log sine x plus h। अब देखिए यहाँ पर हम पुट कर देते हैं, put h equal to zero, h zero put कर देंगे तो यहाँ हमारा बचेगा फंक्शन x, ठीक, और इधर क्या हो जाएगा log sine x plus h, ठीक, ये फंक्शन x का आ गया, ठीक। अब हम जब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक, differentiate with respect to x, x के रिस्पेक्ट में जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो देखिए इसका होगा, ये हो जाएगा, यहाँ पर क्या बचेगा, जब हम h, h put कर देंगे जीरो तो इधर ये ये चीज़ यहाँ भी जीरो हो जाएगा, तो सिर्फ इतना बचा हमारा log sin x, ठीक। तो अब हम लिखेंगे, देखिए जब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन साइन एक्स, और जब साइन एक्स का करेंगे तो हो जाएगा कोस एक्स, और इसको हम लिख सकते हैं कोट एक्स में, ठीक। अब जब हम इसमें क्या, इसका जब हम डबल डिफ्रेंशिएट करेंगे, किसका, double differentiate of cot x, cot x का जब डबल डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हो जाएगा कोसेक स्क्वायर एक्स, और फिर इसका अगेन मतलब तीसरी बार करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस ऐसे ही रहेगा, ये टू आ जाए आगे आ जाएगा तो ये हो जाएगा टू कोसेक एक्स। फिर जब हम कोसेक एक्स का करेंगे तो minus cosec x cot x. देखिए क्या किया, पहले ये जो पावर में थी उसको ऐसे लिख लिया, फिर कोसेक एक्स का डिफ्रेंशिएट कर दिया। तो अब इसको हम सोल्व कर देंगे तो ये प्लस हो जाएगा माइनस में, तो यहाँ बचेगा two cos square x cot x, ये इन दोनों की मल्टीप्लाई हो गई, ठीक। अब इसके बाद सो ऑन, यहाँ तीन ही तक दिखाना, फिर अब हम लिखेंगे according to Taylor's theorem, according to Taylor's theorem, फिर जो हमारा फॉर्मूला है क्या है, function x plus h equal to है function x h differentiation of x plus h square by two का factorial double differentiation of x plus h cube by three का फैक्टोरियल फिर differentiation of x plus so on. ठीक, यहीं तक फॉर्मूला हमको लिखना है। उसके बाद हमारी जो वैल्यू आई है इसकी जगह क्या आई है, इसकी जगह आई है log sine x plus h है, एफ एक्स की जगह है हमारा log sine x, क्योंकि h हम जीरो कर देंगे पुट करके, प्लस अब यहाँ है h कोट x माइनस, क्योंकि माइनस कोसेक स्क्वायर है तो minus h square by two का फैक्टोरियल यहाँ हो जाएगा कोसेक स्क्वायर एक्स, ठीक, प्लस प्लस यहाँ पर हो जाएगा एच क्यूब अपॉन थ्री का फैक्टोरियल, ये हो जाएगा two cosec square x cot x plus so on. तो यहीं तक हमारा ये आंसर कंप्लीट हो गया।
जैसे कि हमारे प्रॉब्लम में ही, जैसे ये एक प्रॉब्लम है, मैं इसका हिंट देता हूँ आपको। जैसे हमारा दिया function x cube plus eight x square plus fifteen x minus twenty four, value of eleven by ten by Taylor's theorem से प्रूव करना हो तो अभी तक जो हमारा थ्री स्टेप था वो सब करेंगे, मतलब इनका तीन डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है, एक्स के रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे कितनी बार, थ्री बार, वन टू एंड थ्री, जैसे अभी हमने किया हुआ था इससे पहले। तो उसके बाद क्या करेंगे, जो हमारा आएगा फंक्शन x प्लस एच में, तो उसमें हम क्या करेंगे, इसमें हमको देखिए जो हमारा इलेवन बाय टेन दिया है तो इसको हम क्या करेंगे, फंक्शन इसको लिख देंगे one upon one plus ten. अब जब हम इसका एलसीएम लेंगे तो ये इलेवन बाय टेन ही होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये तो हो जाएगा हमारी x की वैल्यू और ये हो जाएगी h की वैल्यू, ठीक। अब इसके बाद जो हमारा टेलर्स फॉर्मूला है x प्लस एच, ठीक है, उसमें हम जब रखेंगे f x plus h differentiation of x, तो x यहाँ पर देखिए यहीं पे h की वैल्यू हम क्या रख देंगे वन बाई टेन, और x की वैल्यू यहाँ मतलब x की वैल्यू रख देंगे वन और h की ये, तो ऐसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।